मैपिन शॉट में आपका स्वागत है मैं हूँ अमरित पाध्याय आज हम बात करेंगे सेतू समुद्रम परियोजना के बारे में दोस्तो सेतू समुद्रम भारत और श्रिलंका के बीच तयार होने वाली परियोजना है इसके तहत वहां के उतले समुद्र को गहरा करके जहाजों के आने जाने के लिए रास्ता साफ करना है इसके लिए वहां करीब 89 किलोमेटर लंबे दो चैनल बनाये जाएंगे ये दोनों चैनल एक चौड़ी नहर की तरह होंगे जिससे होकर बड़े बड़े जहाज आ जा सकेंगे एक चैनल दक्षन पूर्वी पंबन द्वीप के रास्ते पर पाक स्ट्रेट को गहरा करके बनाये जाएगा जबकि दूसरा चैनल उस आलाइनमेंट पर बनाये जाएगा जिसे राम सेतू या फिर एडम्स ब्रिज माना जाता है इसके तहत ब्रिज की संरचना को तोड़ा जाना है जिसका हिंदू संगठनों द्वारा विरोध किया जा रहा है हिंदू संगठनों का कहना है कि यह वही राम सेतू है जिसका जिक्र रामायन में है वर्तमान में भारत के पूर्वी तट से पश्मी तट तक जाने के लिए एक जहाज को श्रिलंका के पीछे से चक्कर लगा कर जाना पड़ता है जहाजों को इसमें तकरीबन 780 किलोमेटर ज्यादा चलना पड़ता है